हेलो गुड आफ्टरनून बच्चों। आज हम पढ़ेंगे एक IONIC EQUILIBRIUM के लास्ट टॉपिक है आयन COMMON ION EFFECT और BUFFER SOLUTION। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बेटा COMMON ION EFFECT। COMMON ION EFFECT क्या होता है? इन एन IONIC EQUILIBRIUM, कोई भी IONIC EQUILIBRIUM हो, salt containing common ion is added, the equilibrium shift in the backward direction. इसका मतलब क्या हुआ बेटा कि मान लो कोई भी IONIC EQUILIBRIUM हमारे पास है और उसमें हम कुछ COMMON ION जो है वो हम ऐड कर रहे हैं, तो जो इक्विलिब्रियम है वो हमेशा बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा। बस इतनी सी बात है। एग्जाम्पल लेके करते हैं। देखो एसिटिक एसिड है हमारे पास, C H three C O H dissociate हो रहा है बेटा C H three C O O negative और प्लस एच पॉजिटिव में। अब इन दोनों में इक्विलिब्रियम हो रहा है। अब हमने क्या करना है, ये जो डिसोशिएट हो रही हैं इनमें हमने कोई COMMON ION ऐड करना है। वो COMMON ION आपका C H three C O O negative से रिलेटेड भी हो सकता है, एच पॉजिटिव भी हो सकता है। मान लो आपने C H three C O O N A add कर दिया, ये डिसोशिएट होता है C H three C O O negative में, तो ये भी कॉमन आ गए, ये भी कॉमन आ गए। जैसे ही हमने ये इसमें ऐड कर दिए बेटा, तो क्या हुआ, यहाँ इन एसीटेट की जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ गई, और जैसे ही कंसंट्रेशन जो है वो प्रोडक्ट की बढ़ेगी, equilibrium always shift in the backward direction. ये ले चैटलियर प्रिंसिपल में आप कर चुके हैं। सेम ऐसे अगर आपने C H three C O O common वाला नहीं डालना है, आप एच पॉजिटिव से रिलेटेड कोई डाल दो, तो क्या होगा, एच पॉजिटिव पर सी एल नेगेटिव डिसोशिएट होगा तो एच पॉजिटिव की आयन की कंसंट्रेशन फिर बढ़ेगी और फिर इक्विलिब्रियम जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा। बस इतनी सी बात है COMMON ION में। दूसरी सेम एग्जांपल है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड बेस लेके चल पड़ो, बेस में अमोनियम है, इसमें भी आप क्या कर, ऐड करोगे, आपने क्या ऐड कर दिया, अमोनियम क्लोराइड। तो इसमें क्या है, अमोनियम अमोनियम, इसमें ये दोनों क्या है, COMMON ION है। जब हमने इसमें ये ऐड कर दिए तो ऐड करने पर क्या होगा, इस अमोन, अमोनियम आयन की कंसंट्रेशन फिर बढ़ गई, जैसे ही प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ेगी the equilibrium shift in the backward direction. Same तीसरा केस हम लेते हैं बेटा सिल्वर क्लोराइड में, ए जी सी एल में। ए जी सी एल में आपने अभी पढ़ा था सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट में, ये बहुत कम डिसोशिएट होता है ए जी सी एल। इसमें अगर हमने मान लो COMMON ION एक हमने एन ए सी एल जैसे एन ए पॉजिटिव है या सी एल नेगेटिव का हमने COMMON ION जो है वो उसमें ऐड कर दिया, कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी तो इक्विलिब्रियम शिफ्ट बैकवर्ड डायरेक्शन में होगा और ये ए जी सी एल की जो सॉल्युबिलिटी है वो घट जाएगी। जैसे यहाँ पे है acetic C H three C O H है, ये डिसोशिएट फर्दर डिसोशिएट होना बंद हो जाएगा। क्यों बंद हो जाएगा, यहाँ पर क्यों नहीं फर्दर डिसोसिएशन होगी, क्यों नहीं होगी, क्योंकि इक्विलिब्रियम जो है वो कंसंट्रेशन प्रोडक्ट के बढ़िया इक्विलिब्रियम शिफ्ट जो है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है। This is your COMMON ION EFFECT. Okay, अब उसके बाद आता है बेटा लास्ट टॉपिक आता है BUFFER SOLUTION। ये BUFFER SOLUTION क्या होता है, पहले थोड़ा सा हम BUFFER SOLUTION देख लें। बेटा ये BUFFER SOLUTION है the solution which does not change the pH even when we add the small amount of acid or base. ये BUFFER SOLUTION वो हैं, ये ऐसे सोल्यूशन कि जिनमें हम अगर एसिड और बेस डाल दें उनकी पीएच जो है वो कभी भी चेंज नहीं होती है। ऐसे सोल्यूशन को हम BUFFER SOLUTION बोल देते हैं। टाइप्स ऑफ बफर है, ये BUFFER SOLUTION जो है वो कितने टाइप का होता है, तो बेटा मेनली जो BUFFER SOLUTION है ये दो तरीके का होता है। एक आता है बेटा आपका आपका एसिडिक बफर और दूसरा होता है बेसिक बफर। अब ये एसिडिक बफर क्या है, एसिडिक बफर कैसे बनता है बेटा? एसिडिक बफर बनता है अगर हम वीक एसिड को और प्लस सॉल्ट को लेते हैं। वीक एसिड ले लो कोई और सॉल्ट ऐड कर दो, ये एसिडिक बफर बन जाएगा। बेसिक बफर कैसे बनेगा? वीक बेस में आप सॉल्ट ऐड कर दो। लेकिन ये जो सॉल्ट बन रहा है, ये जो सॉल्ट बन रहा है बेटा, ये सॉल्ट कौन सा चाहिए? अगर आपने एसिडिक बफर बनाना है तो ये सॉल्ट चाहिए आपका, इसमें ये सॉल्ट ऐसा बना हो जिसमें वीक एसिड हो और स्ट्रॉन्ग बेस हो, ये ठीक है। मतलब एसिडिक बफर बनाने के लिए हमें एक चीज़ तो चाहिए वीक एसिड और दूसरी चाहिए सॉल्ट। लेकिन सॉल्ट कौन सा सॉल्ट चाहिए? वो सॉल्ट चाहिए जो वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बना हो। आपको पता है सॉल्ट की फॉर्मेशन तो बेटा एसिड और बेस ही होती है। और ये भी पढ़ा आपने, कुछ सॉल्ट जो है वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, कुछ सॉल्ट जो है वो एसिडिक होते हैं, कुछ बेसिक होते हैं। तो एसिडिक सॉल्ट कौन से होंगे? जो बेटा स्ट्रॉन्ग एसिड से बने होंगे और वीक बेस से होंगे। ठीक है, ये सब हम पढ़ चुके हैं पहले। नेक्स्ट आता है बेटा वीक बे, बेसिक बफर। तो बेसिक बफर कैसे बनेगा? हम लेंगे वीक बेस और सॉल्ट लेंगे, और इसमें भी वही, ये सॉल्ट किसका बना होगा? ये सॉल्ट होगा बेटा वीक बेस का और स्ट्रॉन्ग एसिड का।
ये तब जाके ये बफर बनेगा। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं वीक एसिड है, ये एसिडिक बफर है, तो बेटा एसिडिक बफर में वीक एसिड कौन कौन से हैं हमें पता है बेटा, C H three C O O H ये वीक एसिड है। अब तो लास्ट टॉपिक चला हुआ इसका, तो ये तो इतना तो पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल सोडियम, ये अपना carbonic acid H two C O three, ठीक है। फिर दूसरी एच सी एन है, हाइड्रोजन साइनाइड है, ठीक। ये तो सारे आ गए हमारे कौन से आ गए, वीक एसिड। लेकिन अब हम लेंगे सॉल्ट लेंगे कौन कौन से जो इससे बने हुए हैं वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से, बेटा कौन कौन से कॉम्बिनेशन इसका प्लस ऐड करना, करना कौन कौन सा होगा, C H three C O O N A N A C N, ठीक है। और अगर ये H two C O three है तो इसका बन जाएगा बेटा sodium carbonate N A two C O three, और ये आ जाएगा आपका N A H C N है तो ये आ जाएगा एन ए सी एन। अब आप एक बात देख रहे हो, थोड़ा याद करने का तरीका भी है। अब देखो ना, ये सोडियम, ये सोडियम, ये सोडियम, ठीक है, N A two C O three या फिर पोटाशियम का आ जाए कोई, तो आपने ध्यान रखना है कि ये जो ग्रुप वन है आपके, जितने भी ग्रुप वन के या ग्रुप टू के बेस होंगे, ये सारे के सारे स्ट्रॉन्ग बेस में आएंगे, ये सारे सॉल्ट में आएंगे। इनका कॉम्बिनेशन, ये कॉम्बिनेशन, ये कॉम्बिनेशन, एक हो गया वीक एसिड हो गया, दूसरा सॉल्ट हो गया, सॉल्ट कौन सा हो गया, स्ट्रॉन्ग बेस वाला सॉल्ट हो गया। ये एग्जाम्पल है सारी एसिडिक बफर की। दूसरी साइड में बेसिक बफर की हम बात करते हैं, इसमें कौन कौन से होंगे बेटा, वीक बेस है N H four O H plus N H four C L, और ये कॉमन आयन है, कॉमन आयन में हो गया तभी तो आपको पता है वो सॉल्युबिलिटी होगी तो वो डिक्रीज करेगी, अगर डिसोसिएशन होगी वो रुकेगी। N H four O H और प्लस अमोनियम सल्फेट, मतलब जितने भी क्लोराइड हों, सल्फेट हों, फॉस्फेट, ये सारे के सारे ऐसे सॉल्ट आते हैं जो स्ट्रॉन्ग एसिड से बने हैं। ये एग्जाम्पल आ गई बेटा एसिडिक बफर की और बेसिक बफर की। अब अगले, अगर नेक्स्ट बात क्वेश्चन आता है कि ये जो बेसिक बफर हैं जो हम पढ़ रहे हैं सोल्यूशन में, ये कैसे एक्ट कर रहे हैं, इनका एक्शन क्या है, ये कैसे वर्क करते हैं, किस तरीके से अगर हम इनमें एसिड ऐड कर रहे हैं बेटा तो ये क्यों पीएच को रेजिस्ट कर रहे हैं, क्या ये हम इसको शो कर सकते हैं? हाँ देखो बेटा, फर्स्ट आता है आपका buffer action of acidic buffer, मतलब एसिडिक बफर की हम बात करते हैं पहले, एसिडिक बफर की हम बात करते हैं। देखो बेटा क्या होगा, पहले तो हम एग्जांपल लेंगे एसिडिक बफर की। कौन सी एग्जांपल ली थी हमने, फर्स्ट है C H three C O O H, ये बेटा किसमें डिसोशिएट होता है, C H three C O O negative और प्लस एच पॉजिटिव, ठीक है। और इसका किसके साथ कॉम्बिनेशन है, BUFFER SOLUTION तभी बनेगा जब इसमें C H three C O O N A, ये मिक्स, ये किसमें बनेगा बेटा, C H three C O O acetate में और प्लस एन ए पॉजिटिव, ठीक है। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है इसको हम बफर बोल देते हैं, ये BUFFER SOLUTION है। अब हमने क्या किया, सपोज करो हमने ऐड कर, हमने इफ़ वी ऐड एसिड, हमने क्या किया, एसिड ऐड कर दिया, इसमें कुछ एक, एक आध ड्रॉप जो है वो हमने एसिड की डाल दी इस सोल्यूशन में। जैसे ही बेटा हमने एसिड की ड्रॉप इसमें डाली तो हुआ क्या, म-, बोलने का मतलब एसिड डाला तो बोलने का मतलब एच पॉजिटिव जो है वो ऐड हुआ। अब ये जो एच पॉजिटिव था ये इस एसीटेट आयन से मिला, C H three C O O negative है प्लस एच पॉजिटिव, ठीक है, और ये बना C H three C O O H. और आप देख रहे हैं कि जैसे आपने सोल्यूशन में आपने एसिड डाला, ये एच पॉजिटिव डाला तो बना क्या, C H three C O H, जो कि ऑलरेडी पहले था और आपको पता है वीक एसिड है, ये बिल्कुल पीएच को चेंज नहीं करते। दूसरी साइड में आपने क्या किया, फिर आपने इफ़ वी ऐड बेटा सम कुछ बेस ऐड किया, तो बोलने का मतलब बेस ऐड किया तो ओ एच नेगेटिव ऐड किया। अब क्या होगा, यहाँ जो ओ एच नेगेटिव है ये इस एच पॉजिटिव के साथ, ये जो ओ एच नेगेटिव जब मिला तो ये बना वाटर, और आपको पता वाटर जो है वो कभी भी पीएच को चेंज नहीं करता। और ये सी एच थ्री जितना ये बना था उतना इनको दोनों का, तो इसका मतलब ये फर्दर डिसोसिएशन करने से इसको रोक देगा। इसका मतलब है कि पीएच जो है हमने एसिड डाल के भी देख लिया, हमने बेस डाल के भी देख लिया, पीएच जो है वो चेंज नहीं हुई। ये एसिडिक बफर का एक्शन था। अब सेकंड आता है बेटा, बेस में करके देख लेते हैं, बेसिक बफर में, बेसिक बफर एक्शन एग्जांपल लेके चलते हैं भाई। N H four N H four O H, ये बेटा डिसोशिएट हो रहा है एन एच फोर पॉजिटिव और प्लस ओ एच नेगेटिव, क्योंकि जो आपका बेसिक बफर है वो क्या आता है N H four O H plus N H four C L, और N H four C L है ये बेटा फर्दर एन एच फोर और प्लस सी एल नेगेटिव, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे, अगर बेसिक एक्शन देखते हैं कि क्या बेसिक चेंज हो रहा है या चेंज नहीं हो रहा है। अब बेटा हमने क्या किया, हमने इसमें एसिड ऐड कर दिया। एसिड ऐड किया तो बोले तो एच पॉजिटिव हमने ऐड की। अब होगा क्या, जैसे ही हमने ये एच पॉजिटिव ऐड किए, ये बेटा वही ओ एच नेगेटिव के साथ मिले, क्या बन गए वाटर। अब आपको पता है जब ये वाटर बना है P H doesn't change, P H कोई भी चेंज नहीं होगी। अब हमने क्या किया, ओ एच नेगेटिव बेस जो है वो हमने ऐड कर दिया। अब ये जो अमोनियम आयन है, ये जो अमोनियम आयन है एन एच फोर पॉजिटिव के साथ जब ये ओ एच नेगेटिव आयन मिलते हैं तो ये फर्दर क्या बन, बन जाता है बेटा एन एच फोर ओ एच, और वही वीक बेस है, जब ये ऑलरेडी बना है तो ये फर्दर डिसोसिएशन नहीं करने देगा, इसका मतलब ये बेस जो है वो ये आपका पीएच जो है वो इसमें चेंज नहीं होगी। तो आपने दो केस में देख लिया, एसिडिक बफर में भी देखा और बेसिक बफर में भी देखा कि आप चाहे एसिड एसिड ऐड कर दो या आप बेस ऐड कर दो, तो आपकी जो पीएच है, ये सोल्यूशन की जो पीएच है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं कर रही है। और यही आपका बफर एक्शन है और यही आपका बफर सोल्यूशन है। एक्चुअली मैं बफर में होता होता क्या बेटा, जैसे मान लो ये हमारे पास कोई सोल्यूशन है, ठीक है, इस सोल्यूशन में हमने जैसे ही एसिड ऐड किया, एसिड ऐड किया तो इसका कलर जो है वो चेंज हो गया। फिर हमने एक और सोल्यूशन है, इसमें अगर जैसे हमने बेटा ओ एच नेगेटिव ऐड किया, इसका कलर भी चेंज हुआ। लेकिन एक, एक ऐसा सोल्यूशन निकला जिसमें आप चाहे एच पॉजिटिव ऐड कर दो चाहे ओ एच नेगेटिव ऐड कर दो, कलर जो है वो डजेंट चेंज, नहीं चेंज होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसकी पीएच जो है वो चेंज नहीं हो रही है। और इस टाइप के जो सोल्यूशन होते हैं बेटा उन, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, इन्हीं को हम बफर सोल्यूशन का नाम देते हैं, ठीक है। उसके बाद एक न्यूमेरिकल्स के लिए कि बफर सॉल्यूशंस की जो पीएच है वो कैसे निकालते हैं, उसका फार्मूला बेटा मैं आपको बताता हूँ। P of H is equal to P K A plus log of salt, concentration of salt और कंसंट्रेशन ऑफ एसिड। ये आपका पीएच निकालने के लिए इन इन केस ऑफ आपका buffer solution के केस में ये फार्मूला है। अगर ये है एसिडिक बफर के लिए कि आपने जब भी एसिडिक बफर निकालना होगा तो बेटा एसिडिक बफर ऐसे निकलेगा, ठीक है। और रही बात बेटा बेसिक बफर के लिए, तो बेसिक बफर का फार्मूला है आपका P O H is equal to P K B plus log of concentration of salt divide by concentration of base. ये फार्मूले हैं बेटा, ठीक है। इन फार्मूले से आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था बेटा आपका इक्विलिब्रियम। Good bye.